Students I am Ashish Bhatnagar. हम आपका डिस्कस कर रहे हैं chapter the earth and the solar system. ये लेक्चर टू है। लेक्चर वन में आपको हमको ऑलरेडी बताया था कि भाई स्टार्स में लाइट होती है और जो प्लैनेट्स होते हैं सन के अक्रॉस घूमते हैं, एट प्लैनेट्स होते हैं, ठीक है। तो और उसकी जो फ़ोटो है एट प्लैनेट्स की वो इस तरीके से की है कि आप देख सकते हैं कि यहाँ Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn and Uranus, सबकी लाइट्स और करेक्टरिस्टिक्स और size and distance from sun different different है, है ना। तो ये चीज़ हमने थोड़ा सा आपको ओवरव्यू दिया था। अब हम लोग ने ये बताया था कि हम रहते हैं आकाश गंगा, हमारी Milky Way, that is our galaxy. और गैलेक्सी एक जो स्टार है और दूसरे स्टार में बहुत ज़्यादा डिस्टेंस है। अगर हम एक विद इन our Galaxy जो मिल्की वे में एक स्टार से दूसरे स्टार को अगर नापें तो भी जो सबसे पहला जो स्टार है, जो इसमें बताया हुआ है प्रॉक्सिमा सेंचुरी, ये ये करके ये है बेसिकली प्रॉक्सिमा सेंचुरी। ये जो सबसे पहला जो स्टार है सन से, वो भी अराउंड 4.2 लाइट ईयर्स अवे है। तो let's say कि अगर आप एक गैलेक्सी में, मिल्की वे से नाम है गैलेक्सी का हमारा, और कोई और गैलेक्सी है, let's say उसका ए बी सी गैलेक्सी नाम है उसका, और वो, वो तो बहुत दूर होगी हमारे से, है। तो अगर उससे हम ये निकालना डिस्टेंस निकाल लें तो भी अगर हम किलोमीटर में नापने लगे उस डिस्टेंस को तो हमारी कॉपियाँ भर जाएंगी, मगर वो डिस्टेंस निकल के नहीं आएगा। तो इस वजह से हमने लाइट ईयर एक फार्मूला बनाया जिसको लाइट ईयर, जिसका इजी है, light travels in an year, ठीक है। लाइट ईयर मतलब lights travel in in a year, one light year is a light travel in a year. एक साल में कितने दिन होते हैं आपको पता है, थ्री सिक्सटी फाइव, ट्वेंटी फोर, हर दिन में कितने घंटे होते हैं ट्वेंटी फोर, ठीक है। इसी यही कैलकुलेशन यहाँ दिया हुआ है उल्टा, three sixty five into twenty four. और हर घंटे में कित, कितने, हर घंटे में कितने सेकंड्स, कितने मिनट्स होते हैं सिक्सटी, हर मिनट में कितने, कितने सेकंड्स होते हैं सिक्सटी, ठीक है। ऐसे उसके बाद आपको लाइट की स्पीड होती है तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड। तो इस तरह, इस हिसाब से कितना निकल गया nine point five trillion kilometre. तो इतने किलोमीटर एक लाइट ईयर होता है। तो अगर आपको सबसे पास जो स्टार है सन, सन के पास में, तो वो कितनी दूर है, उसका नाम है प्रॉक्सिमा, और दूर कितना है four point two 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 four kilometre, ठीक है। उसके बारे में ये भी बताया कि स्टार कैसे बनते हैं। तो स्टार जो है क्लाउड्स ऑफ गैस।
आ जाती है बेटा, तो उनसे बनते हैं। जब बहुत सारी गैस साथ और क्लाउड्स और डस्ट, बहुत सारे clouds of gas and dust एक साथ हो जाते हैं तो उसमें धीरे धीरे करके चांसेस बढ़ जाते हैं कि उससे आपका स्टार बन जाए। तो ये बताया कि स्टार कैसे बनता है। तो इस फोटो में ये दिखाया कि स्टार कैसे बनता है कि जब बहुत सारी गैस हो, ठीक है, और ऐसी इतनी सारी गैस हो कि क्लाउड सी दिखे और उसमें बहुत सारा डस्ट हो, जब वो आपस में धीरे धीरे करके जुड़ जाती है पास में आने के बाद, और धीरे धीरे एक, एक आपका स्टार बनाना, स्टार बना देती है। सो, अब नेक्स्ट जो टॉपिक है, जो कि आप सब जानते हैं, पहले भी पढ़ा हुआ है आपने, वो है solar system. हाँ, आपको दिख रहा है the solar system, जो कि मैंने आपको पढ़ के बताया। solar system में सिंपल सी बात है कि सन है, सन एक में, आ, सन में लाइट निकल रही है, क्योंकि उसमें क्या हो रहा है, उसमें गैस जल रही है और वो लाइट रेडिएट कर रही है, और वो हमारे पास आठ प्लैनेट है, आठ प्लैनेट सन के अक्रॉस घूमते हैं ग्रेविटेशन फोर्स के कारण, जो भी रीजंस हैं, जनरली ग्रेविटेशन माना जाता है, उसके अक्रॉस घूमती हैं, और उनकी जो पेरीफ्री है वो सेम रहती है। ये देखो सबकी एक एक पेरीफ्री दिखाई हुई है, आपको दिख रही होगी ये पेरीफ्री है ना, आपको ये दिख रही है अर्थ की पेरीफ्री, देखिए वो ऐसे घूमती है, तो सेम पाथ यूज़ करते हैं वो पेरीफ्री में। तो आ, अब क्या है कि थोड़े फैक्ट्स बताए हुए हैं इसमें कि भाई let's say कि कौन से कौन से प्लैनेट्स हैं, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, ठीक है, और Uranus and Neptune are eight planets in our solar system. They revolve around the sun in their fixed elliptical paths called orbits. जो पाथ होता है वो जनरली इलिप्टिकल होते हैं, मतलब ऐसे सर्कल से नहीं होते, बिल्कुल सीधे सर्कल से घूम रहे हो, उनका पाथ होता है इलिप्टिकल, इलिप्टिकल पाथ होता है, और उसको क्या बोलते हैं, ऑर्बिट्स, और उसी ऑर्बिट में वो अर्थ घूमती है। ऐसा नहीं कि कोई भी ऑर्बिट लेने लगी, अगर कोई भी ऑर्बिट लेने लगी तो क्या होगा, let's say कि आपके साथ में मार्स है, वो भी आपस में भिड़ भिड़ने के चांसेस हैं, या कोई भी प्लैनेट आपस में भिड़ने के चांसेस हैं। तो सबको एक ही बताया भैया तेरे को ये वाला रास्ता लेना है, अर्थ को यूरेनस को डिफरेंट रास्ता बोला हुआ है, नहीं तो अगर दोनों डिफ, अगर डिफरेंट रास्ते, अगर सेम रास्ते लेने लगे तो आपस में टकराने की डर बढ़ जाता है, तो इनका पाथ बिल्कुल फिक्स्ड है, ठीक है।
ये समझ लेना, नहीं तो इससे याद रहेगा कि आपका कि नहीं तो टकरा जाएँगे। तो इस कभी टकरा, टकराते हुए सुना हुआ है कि भाई सैटर्न और अर्थ आपस में टकरा रहे हैं, ठीक है। तो sun is head of our solar system. तो solar system क्यों बोलते हैं? solar system के सोलर सन जो है ना, solar system इस वजह से बोलते हैं कि और इसमें सूर्य है वो हमारे हेड है, तो solar system इसको, क्योंकि फादर ऑफ solar system कौन है? सन है। अच्छा, अब सन के बारे में फैक्ट्स हैं कि sun is in the centre of the solar system. Sun is made of hot glowing gases mainly of hydrogen and helium. Hydrogen और हीलियम होती हैं उसके अंदर जो जलती हैं, तो उसमें से उसमें लाइट निकलती है, ठीक है, और गर्मी निकलती है। Sun is 150 millimetre, 150 million kilometres away from earth. तो सन है अराउंड 150 मिलियन किलोमीटर, मतलब मिलियन मतलब 10 लाख किलोमीटर अवे है। 150 इंटू 150 मिलियन मतलब 10 लाख किलोमीटर होता है, तो 150 इंटू 10 lakh kilometre away from the earth. It and its diameter is about one zero eight, one zero nine times of earth diameter. तो एक सौ, एक सौ नौ टाइम्स है अर्थ, जितनी अर्थ तुम सोचते हो कितनी बड़ी है, ये समझ लो सन कितना बड़ा होगा, 109 गुना बड़ा है। Weight of the sun is 3 lakh times of the earth weight, तो 3 लाख टाइम भारी है, ठीक है। Sun is the main source of heat and light for every planet and satellite. तो सन जो है क्या है, मेन सोर्स ऑफ लाइट है और हीट है सारे प्लैनेट्स के लिए और सैटेलाइट के लिए। The temperature of temperature at the surface of the sun is around 6000 degree Celsius, मतलब 6000 डिग्री सेल्सियस, जो कि इतना ज़्यादा टेम्परेचर है कि तुम you can not imagine actually. While at the centre of the sun it is about 15 million degree C. बिल्कुल बीच में जो टेम्परेचर है वो, वो कितना, 15 lakh degree Celsius. One ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore, तो 1.5 करोड़ डिग्री सेल्सियस, 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस जो है, इतना ज़्यादा, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है। तो ये solar system आप समझ लो। अब देखो लाइट भी देख लो कि भाई किस किस कलर का अर्थ है, अर्थ ब्लू दिखती है, ठीक है, थोड़ा जुपिटर भी ब्लूइश सा दिख रहा है, तो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स है। तो सब नेचर, फिर अब नेक्स्ट लेक्चर्स में हम इनके बारे में पढ़ेंगे, डिफरेंट डिफरेंट प्लैनेट्स के बारे में, ठीक है। चलो आज के लिए I think this is sufficient, thank you.